नमस्कार दोस्तों, जितने भी ACF और रेंजर भर्ती के अभ्यर्थी हैं उन सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ, सहायक वन संरक्षक एवं वन क्षेत्रपाल के पदों पर वृद्धि हुई है, जो कि बहुत सारे अभ्यर्थियों का और अधिक चयन होगा। तो आइए देखते हैं पदों के बारे में एवं एग्जाम तिथि के बारे में। दोस्तों, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा आज ही यह शुद्धि पत्र जारी किया गया है, जो कि वन सेवा संयुक्त भर्ती से रिलेटेड है। तो आप आइए देखते हैं, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग में यहाँ पर पदों में बढ़ोतरी हुई है, जो कि ACF और रेंजर के पद हैं। दोस्तों, पीएससी एवं व्यापम के संपूर्ण जॉब की जानकारी पाने के लिए इस चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब करें एवं बगल में जो बेल घंटी के ऑल बटन है उसको भी प्रेस कर कर रखे रहें, तभी आप तक नोटिफिकेशन पहुंच पाएगा। और टेलीग्राम ग्रुप पर लिंक नीचे देगा, उसको भी जरूर से ज्वाइन करिए। दोस्तों, यहाँ पर आइए देखते हैं, जो पहले यहाँ पर छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा छत्तीसगढ़ शासन एवं वन जलवायु परिवर्तन विभाग के अंतर्गत सहायक वन संरक्षक के इक्कीस पद एवं वन क्षेत्रपाल के यहाँ पर एक सौ सत्तावन पद पर कुल एक सौ अठहत्तर पदों की भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया था, जिसमें कि यहाँ पर पदों में बढ़ोतरी की गई है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर सबसे पहले सहायक वन संरक्षक की जो भर्ती है, जिसमें पहले आपका इक्कीस पद था, जिसे बढ़ाकर यहाँ पर तैंतीस किया गया है, सॉरी चौंतीस पोस्ट किया गया है। और उसके बाद आपका यहाँ पर वन क्षेत्रपाल का था, जिसमें पहले आपका एक सौ सत्तावन पद था, जिसे बढ़ाकर यहाँ पर दो सौ एक सौ सतहत्तर किया गया है। तो इस तरह यहाँ पर टोटल दो सौ ग्यारह पदों के लिए अब भर्ती होगी, पहले एक सौ अठहत्तर था। तो यहाँ पर कुल मिलाकर टोटल आपका यहाँ तैंतीस पदों के लिए बढ़ोतरी हुई है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरह के यहाँ पर बढ़ोतरी होने से बहुत सारे अभ्यर्थियों को फ़ायदा मिलता है। यहाँ पर मान के चलिए आपका तैंतीस पद बढ़ गया, जिसमें तैंतीस अधिकारी अलग मिलेंगे, मतलब तैंतीस लोगों का सिलेक्शन यहाँ पर होगा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पर अधिकारी लेवल में इतना पोस्ट बढ़ना। दोस्तों, यह वन विभाग की भर्ती है, जो कि बहुत ही बेहतरीन पोस्ट है और सेकंड ग्रेड अधिकारी का पोस्ट है। जो भी इसके फॉर्म भरे हैं वह इसकी तैयारी में जे जान लगा दीजिए, पूरा जोर लगा दीजिए। और इसके लिए जो एग्ज़ाम शेड्यूल है उसके बारे में भी आइए बात करते हैं। तो इसका जो एग्ज़ाम शेड्यूल है पहले ही सबको पता चल गया होगा, तो आइए और मैं बता देता हूँ। छत्तीसगढ़ वन सेवा संयुक्त भर्ती परीक्षा के यहाँ पर जो शेड्यूल है उसके हिसाब से जो आपका यहाँ पर सेंटर है, जो पाँच बारह दो हज़ार इक्कीस को निर्धारित की गई है एग्ज़ाम तिथि, जिसमें आपका यहाँ पर सेंटर दिया गया है कहाँ कहाँ रहेगा, जिसमें आपका पाँच बारह संडे को दस बजे से साढ़े बारह बजे तक आपको ढाई घंटे का समय दिया जाएगा पहले पेपर के लिए, जिसमें आपका जनरल स्टडी है, हिंदी, आपका इंग्लिश और छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज है, और तीसरा आपका इंटेलिजेंट टेस्ट। उसके बाद आपका सेकंड जो इसका पेपर रहेगा, पहला जो सामान्य ज्ञान है आपका और दूसरा आपका है जो सब्जेक्टिव है, जो उसी दिन है संडे को पाँच बारह दो हज़ार इक्कीस को दो बजे से साढ़े चार बजे तक। इसके लिए आपको ढाई घंटे का समय दिया जाएगा, जिसमें आपका सेकंड सब्जेक्ट है आपका सब्जेक्टिव, जिसमें साइंस, टेक्नोलॉजी, आपका पर्यावरण और एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री से यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों आज इसमें दो एग्ज़ाम होता है, दोनों को मिलाकर यहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। दोस्तों इस तरह के वनडे एग्ज़ाम जो पीएससी द्वारा निर्धारित की जाती है, उसमें यह बेहतरीन पोस्ट है वनडे एग्ज़ामों में, क्योंकि एक ही पीएससी के द्वारा एक ही एग्ज़ाम में यहाँ पर आपको डायरेक्ट भर्ती दी जाती है, जो कि अधिकारी लेवल का पोस्ट है। तो दोस्तों यहाँ पर आप निश्चित इसकी तैयारी अच्छे से करिए, क्योंकि आपके पास मान के चलो लगभग एक महीना का समय बचा है, जो कि पाँच तारीख को आपका एग्ज़ाम होना है। और इसके लिए आप निश्चित ही अपनी तैयारी को तगड़ा करिए, इस पर एकदम जोर लगा दीजिए, दिन रात एक कर दीजिए, पूरी लगन के साथ मेहनत करते रहिए। तो चलिए दोस्तों, ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, तो चैनल में बने रहें, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर रखे रहें। धन्यवाद।